अलमेंदर चीमा जी मौझूद ने डेड़े की स्पोर्ट दे विचे पहलवानी किती या हून इस वक्त एसपी पुलिस दिया ने सवामा ने संगरूर पुलिस दे विचे नवा आ रहे ने ते ओलंपिक खेड चुके ने इंडिया नू रेपेजेंट किता है ना ने सर किस तरी के ना देख दियों तुस्ता गेम दे विचे बहुत ज्यादा गे तक गेंओं इंडिया पदर दे पुर्ट दे विचे खेलियों पर हुन जो हलात बने हुए ने पूरे पार्त दा हर एक शक्ष दिया खानाम ने क्योंकि विनेश फोगाट सिर्फ सौ गराम बाजन दे कारन उना नों डिस्क्वालिफाइड कर देता गया असल कंडिशन की हुन दियाने कि अनक थोड़ा बाजन दिनों पर बहुत आसाने ना कटा सागदे हैं गेम तो पहला उना नों बार कर देता गया देखो मैं सब तो पहला कहांगा कि देश दी बेटी ने जो करके दिखाया और अफ्रहां दी डिडी अहले तक दी परफॉर्मेंस अचंगे तो चंगे डेस्लेजनों ने पूल छहाया चार वर्ड चैम्पियन अलम्पिक चैम्पियन नों हराके यह उते ठाक पहँची है तो उस बेटिने उस देश दी बेटिने पूरे देश दा मान बदाया एज छनगा जिन्नियां भी sports ने, जिन्नियां की man to man ने, उनने physical touch लिया sports ने, जरा weight lifting लिया sports, उनना ची weight होना, ताम एदे विच्छ जो में नो लगदा है, जो अशे लड़की नाल तक है, तक है कि जदो उनने पहले दिन अपना weight, प्रॉपर 50 kg दखा के, उनने semi final तक हो जित्ती है, फिर next देश्ट डेज़ फाइनल होना सी दोवारा वेट होना है तब मेरा मनने भी उदे विच जड़ा उनु डिस्कॉलिफाई करता ए बिल्कुल गलता है रादर उनु उदा जो नहीं बाउट लड़ सकी वेट उना स्केल ते नहीं प्रडूस कर सकी तो इसलवर ता उनु मिलना चा अपना प्रूफ करके खेड़ी है ओधा राइट है इदे विच मैं बेंती करूंगा इदे विच मैं चाना कि एज़ी हुन इस टेम सोशल मीडिया थे सारे इंडिया दे विच शोग दी लेर है इनू प्रॉपर्ली एस लड़ाई नू लड़न दी लोड है नंबर एक रेसलि विच वर्ड दे विच नो दो वरी ब्रॉंज मेडल आया ने इशन गेम्स कॉमनवेल्थ एश्या चेंपिशिप कॉमनवेल्थ चेंपिशिप और होर कई मल्टीपल टूर्मेंट्स चो लड़की ने इंडिया नू रिप्रेजन्ट कीता देश दा नैशनल एंथम बड़े मा लग लग अकठे होके इदी अवाज बुलंद करनी चाहिए है रूल ठीक है कि यह किस दा वेट वाद दा उनू पाटिस्पेट ना किता जाए फेर एनफ बट जेड़ा ओस लड़की ने पहला अपना 50 kg प्रूफ करके सेमी फाइनल जित के जो कीता ओदो दा वेट ठीक सी न इदे विच मैं गल होर भी एड़ करना चामाँगा इन केस मनलो रात नू कोई प्लेयर है ओवी बच्चा है हो रहा है उनू की प्रावलम आजे को हाट दी प्रावलम आजे कोई होर इशूज आगे ओ नेक्स डे जाई ना सके वेट देननू कि कामिया इना होस्पितलाइज ह होजे कि अपां सिर्फ एसे अंते होदा सारा कैरियर उधी साड़ी एफट नू एं मननागे क्यों वाइप आउट होगी है तो बहुत गल्थ होया है एक रैसलर जिनने इना स्ट्रगल कीता सर आज दी तुसी सिर्फ एना देखो कि उनने लंपिक्स चे फाइनल्स पहुंच और फिर वेटनी एदू पिछे उधी उधे परिवार दी उधे कोचेस दी और मैं कहांगा इस नेशन ने जो उस लड़की तक कीता चंगा भी कीता हुगा कुछ बंदे माड़े भी ने मैं उनना बारे नहीं कमेंट करांगा बड़ जो चंगा कीता लड़की ने वी साल एक जो ठोके फोकस करके जड़ा उनने स्ट्रगल कीती है उदा बंदा मान उननों मिलना चाहिए अपा जिना मर्जी समझा लिए कि देश दी बेटी है और जितगी यासी मैं भी कहना सारी उमर मैं उननों चैंपियन ट्रीट करांगा बेटी है साथी बट जो मैडल होए और जो अविसारी दीट को निशन देशिती नंगे होंगे तुसी जो तो वेट होंदा सौगराउं वेट था कैना का कि अपा थोड़े कप्ड़े कटा कर जा मैं बालवी कटे ने फोगात ने खाना काट पीके या पानी पीके वाशन जाके शारा कुछ 100 गराउं तो पक्टा सकते ज आनों दसना चाना जी ओदे वेच पूरियां टर्म्स और कंडिशन ने तो सिया अपना कॉस्ट्यूम पाना हुंदा कॉस्ट्यूम पाके वेट देना हुंदा सर जदो आप पहले देनों से लड़की ने 50 किलो वेट दे के उधू बाद उन्हें फाइट्स भी लड़निया ने और मेनों उस डेडिकेशन था पता उस लड़की था सारी रात जड़ी लड़की रनिंग कर दी फिर दिया स्केपिंग कर दी फिर दिया सोना बात ले रही है कदी इवन की लास्ट मूमेंट तक उन्हें अपने वाल तक कटाए सर लोक बलड तक कड़ा अधिन ने लड़की नो था तक कि ता कि चायो दी इस कम ची जान चली जान दी ओधी एफट चो कोई कमी नी बट कई अरी बॉड़ी वेट जो दो सर देखो सब तो ज़्यादा बाइलोजिकली की चीज कटनी है एंड लास्ट मुमेंट थे डैट कटनी है वाटर रिटेंशन लड़की दी वाटर र दखाया है और वो पूरा पार दखाके उनने दुनिया दियां बेस्ट रेस्लर्स नो बीट कीता है बीट करके वो फाइनल च पहुंची है फाइनल आले दिन उदा वेट होना सीगा आसी मंदे आहां होना है जिए वेट नहीं दे पाई ता ओधा सिल्वर दा धावेदार है उदा डिजर्व बंद है जो फाइट नहीं कर पाई या रूल नहीं जो दिनल कीता जा रहे तक है रसलिंग फडरेशन ओफ इंडिया अलंपिक एस्पोर्ट्स मुनिस्ट्री नो लड़की जे पिछे खड़ा हो जाना चाहिएदा है कोई लीगल फाइट लड़नी पाई उदा बंदा हक दोना चाहिएदा एक इस त्रीके नहीं देह दिया क्योंकि होर सवाल उठाए जा रहे हैं कि अपने देश दे कई प्लेयर उत्टी है के लगला खीड़ां देविच लगदा भी सारे नो उत्थे वी एकदम एक मंचेदों पर कठे होना चाहिएदा सी देखो मैं गल कांगा कि जेड़े स्पोर्ट्स इवेंट नीरेज ने परफॉर्म करना है फाइनल चाहिए होर कई बच्चया ने परफॉर्म करना है ओ स्टेज दे आप उन्हा बच्चयानों उत्थे कठा करके नहीं कर सकादे क्योंकि उन्हा दाफोकस है उन्हा सारे बच्चयान फोकस खराब हो जेगा उन्हा बच्चयानों तो सिर्फ इना के देना चाहिए भी सारा नेशन फोगाट दे पिछे खड़ा है और तुसी अपनी जड़ी है अपनी इवेंट ते फोकस करो इस देश दा इस तरंगे दा इस महान पार्त नूं होर बलंदिया ते लेके जाओ और उदे लई जड़ा देश है और फाइट करेगा तुसी भी मांगा रखिया हार एक देश वासिदी ही मांगा कि जदो फोगाट ने साहिमी फाइनल जितले आता नूं सेलवर मिलना चाहिए ता ओ केड़े रूल ने जड़े रूल दे विचुन हुन सेलवर तो भी परे करता कि हाँ जी सेलवर भी इसी दे सकते हूं कि फाइनल जाके बाजन कड़े सर देखो मैं भी जो कल्दा यही चीज नूं पढ़ रहे हैं क्योंकि हुन रूल जे चेंज भी हुए ने पहला साधे टाइम तिन दन तो दो दन दन तो एक दिन ते भी रेसलिंग आई है हुने दवारा फिर फाइनल जड़ा नेक्स दे रखे जांदा है तो दे विच्छों जड़े रूल्स ने ओर रूल्स इना ने जो सेट कीते ने इनसान नहीं कीते ने एदू पहला एदा दा कुई मौका ही नहीं आया हमेशा रूल नू बेटरमेंट करना सते इंप्रोवेशन दा हमेशा च जड़ा उनने कहा कि मैं रिटायर लेन लगी है इस सारे अपने वासते एक चनोती लड़की कह रही है कि मैं अपना कम करता कि तुसी मेरे नालो तो सारे देश वासियां नूम अपील करता कि उस लड़की दे आपनो नाल खड़ा होना चाहिएगा एक सुनीता रानी सी सुना उनना देन आ ड्रवी कितना कि यते ए खलाते दढ़ एभनेशी माडल मिल गया से उनननों गूल्ड ते टाइम ते पुरोई ड़क टेस्ट पॉस्टिवा वागया मैडल बापिस लेया चैलंज गिता हुना ने ड़क टेस्ट नो दास देना बाद दोड़ कि नेक्टिवागा दो सैम्पल्स हों देनी ओक अथखरा यहाँ उनने चयलेंज कि ता सैकेंड टेस्ट कर लें सर आसवरी चयलेंज कोई टेस्ट दा नी है किसे हो दा नि Mister इस वरी चयलेंज पैड़ा कर रहे है और रूजों उन्हों कर रहे है कि जड़े rules बनाए गए वो rules मताबक वो rules जड़े ने वो proper justify नहीं कर दे कोई भी rule जा law बनाया जान दा बेटरमेंट वस्ते किता जान दा और सारी चीज़नो channelize करना स्ती किता जान दा मैं सर्फ इन ना पुछना चाना कि वो लड़की तो वेट 100 gram नहीं प्रॉपर आपाया इन केस रात नो लड़की नो स्ट्रोक आजांदा फिर जा लड़की नो होर कुई प्रावलम आजांदी उन ना जा पांदी किसी रब ना करें किसी एक्स्टेंड दे विच चली जांदी फिर अपां ओदे पहले दिन दे हार्डवर्क नो जेदे च उ नहीं प्रूफ कर पाई तो मैं मनदा ठीक है तुसी दूसरे बंदे नो गोल्ड दे दो एदा सिल्वर ता बंदा ही है तरवंजा के लोड़ा की कहरे ने केंदे भी फोगाट डेड़ी है विनेश हो ता तरवंजा के लो दे प्लेयर सी होन जाके हो फिफ्टी दे विच उते पाटिस्पेड का रहे थी ओट ओकी आसल कहाने या सर देखो जो दो वर्ल्ड चैंपिन्शिप दे विच वेट कैटेगरी जने जडियां ज्यादा ने अलम्पिक्स जाके उस साथ वेट कैटेगरी जनू रमूफ करके चार कर देता जन्दा है ता रैसलर्स जड़ी वेट कै वर्ल्ड ओवर जिन्ने वी रैसलर्स ने ओजडियां फिक्स वेट कैटेगरी जने जडियां जान जान दियां ओदेच आपने वेट नू लेके आंदेने और लेके फाइट कर देने जे आपने उसे वेट हुन फॉर गजांपल जे नाहीं कर दी तो जड़े पन्या किलो दे दुझे खेटने से उनना नहीं आना सी गा जो प्रफॉर्म और जेस तरह दी एक्सिलेंट प्रफॉर्मेंसे से लड़की ने देती उन नहीं देती जानी सी ता मैं उपनली कहना कि ओस ए अपना राइट है कि आपा अपना वेट एक उपर ले जीए एक थले ले ले जीए पोकस और डिटर्मिनेशन जो कोई कसर नी उनने अपने आपनों प्रूफ करता है होना आपनों तगड़े हो कि लीगल वाई जड़ी है लीगल फाइट है ओधे नाल उननों होसला देके लड़नी चाहिए खेट जाकत देले एक बड़ा चैलेज होन कह रहे ने क्योंकि विन काट ने सन्यास ले लेया उनना ने जड़ा ट्वीट किता होते साफ तौरते लिखया कि मेरा हुन दिल तुट गया मेरा होसला है नहीं सपने तुट चुके ने लगदा भी इद्धान दा मैसेज जड़ी कूडी ने पहला भी परदर्शन किते ने सरकारां दे खला आफ ते ह अज तक कई फ्रॉंट्स ते फाइट लड़ी और ओधू बाद अइना मेंटर स्ट्रेस होंदे बाद जिमें उनने इंडिया दे ट्राइल्स जते फेस किता आपने अपनों पर पेर किता फिर अलम्पिक्स दे वेचे जाके कोई एनी की बड़ा इजी पूल पे गया थे मुल्टिपल वर्ड चेंपियन्स उसे वेट दे उनना नों हरा के लड़की फाइनल च पहुंची है उदे जजबे नू उदे एकागरता नू सलाम है सारे देश नू सलाम करना चाहिएदा है मैं फेर उत ही आँ माँगा हून जद बच्चे ओधे इस चीज नाल बहुत डिस साइस गाल नों लेके कि देश दी बेटी जिनने इनना कुछ कीता असाड़ी ती इस तरहां इस स्पोर्ट्स नों अलविदा कर रही है जदों कि ओ गोल्डन मेडल गल्च पाके जदों अलविदा कर दी ता एक रियल ट्रिब्यूट होंदा होदी सारी लाइफ दी जनरी नो तो मैं अपील करांगा कि आपां सारा नो देन नाल खड़ना चाहिए और जड़ी ओफाइट है उन्हों प्रॉपर लड़ना चाहिए और उन्हों जस्टिफिकेशन दोनी चाहिए